हमारा विषय है संतवाणी। अंकिला मी दास तुझा। इसका अर्थ है कि मैं तेरी शरण में आया हूँ, तेरा दास हूँ, तेरा सेवक हूँ। प्रस्तुत अभंगामध्ये संत नामदेवांनी विविध दृष्टांतातून परमेश्वर कृपेची याचना केली आहे। प्रस्तुत अभंग में sant namdev ने अलग अलग दृश्य के द्वारा परमेश्वर से अपने ऊपर कृपा करने की विनती की है। अग्नि माझी पड़े बाड़ू, माता धावे कन वाड़ू, तैसा धावे माझिया काजा, ankila mi das tujha। अग्नि माझी का अर्थ है आग में, इन फायर। पड़े का अर्थ है पढ़ना, टू बी फाउंड। बाड़ू का अर्थ है बच्चा, चाइल्ड। कनवाड़ू का अर्थ है दयालु, मर्सीफुल। धावे का अर्थ है दौड़कर, रनिंग। तैसा का मतलब है जैसा, एज लाइक that. माझिया मेरा, माय। काजा का अर्थ है काम, वर्क। अंकिला का अर्थ है शरण आलेला, शरण में आया हुआ। वारकरी संप्रदाय के महान प्रचारक sant namdev महाराज विठ्ठल भगवान के भक्त हैं। वे पूरे समर्पण से विठ्ठल भगवान का आह्वान करते हुए कहते हैं कि जब कोई बालक आग में फंस जाता है, तब माँ अपने पुत्र को बचाने के लिए जिस प्रकार भागती है, उसी प्रकार sant namdev चाहते हैं कि श्री विठ्ठल उनकी मदद करने के लिए उनकी तरफ दौड़ते हुए आए। वे कहते हैं कि हे प्रभु विठ्ठल, मैं आपका दास हूँ, माता की तरह आप मुझे सभी कठिनाइयों से बाहर निकालो। सवेची झेपावे पछिणी, पीली पड़ताची धरणी। सवे का अर्थ है तुरंत, इमीडिएटली। झेपावे का अर्थ है झेप घेत। पीली का अर्थ है बच्चा, कब। धरणी का अर्थ है धरती, जमीन। विठ्ठल भगवान की प्रार्थना करते हुए sant namdev महाराज कहते हैं कि जैसे कोई पक्षी का छोटा बच्चा पेड़ से गिरने वाला होता है और इस बच्चे को बचाने के लिए उसकी माँ आसमान से दौड़कर उसके पास जाती है, उसी प्रकार आप मेरे लिए दौड़कर मेरे पास आइए। भूकेले वत्स रावे, धेनु हुंबरत धावे। भूकेले भूखा, हंगरी। वत्स रावे बछड़ा, बछड़े की आवाज़। धेनु गाय काओ। हुंबरत आवाज़ करना। दास का अर्थ होता है गुलाम, पर यहाँ पर दास का अर्थ भक्त लिया गया है। sant namdev महाराज कहते हैं कि जब गाय के बछड़े को भूख लगती है तो चिल्लाता है, तो बछड़े की आवाज़ सुनकर गाय चिल्लाते हुए अपने बच्चे की ओर जाती है। उसी प्रकार हे विठ्ठल, आप मेरी कठिनाइयों में मेरी तरफ दौड़ कर आओ और मेरी रक्षा करो।
वणवा लागला से वनी, पाड़स चिंतित हरणी। वणवा का अर्थ है बड़ी आग, फॉरेस्ट फायर। पाड़स का अर्थ है हिरनी का बच्चा। लागला का अर्थ है लगना। हरनी का मतलब है हिरनी। वनी का मतलब है जंगल, फॉरेस्ट। sant namdev श्री विट्ठल भगवान से मनपूर्वक विनती करते हुए हिरनी का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि जंगल में आग लगी है और उस आग में हिरण का बच्चा फंस गया है। ऐसे समय उसकी माँ हिरनी चिंतित होकर उसे बचाने जाती है। sant namdev कहते हैं कि हिरण के बच्चे जैसी मेरी अवस्था हो गई है, इसलिए आप भी मेरे लिए दौड़ कर आइए और मेरी रक्षा कीजिए। नामा मणे मेघा जैसा, विनवितो चातक तैसा। नामा का अर्थ है यहाँ पे sant namdev से, मेघा का अर्थ है बादल, क्लाउड, विनवितो का अर्थ है विनंती करना, प्रार्थना करना, चातक का अर्थ है एक काल्पनिक पक्षी, अ बर्ड। sant namdev कहते हैं कि जिस प्रकार चातक पक्षी आसमान में काले बादलों को देखकर पानी बरसने का इंतजार करता है जिससे उसकी प्यास बुझ सके, उसी प्रकार sant namdev बड़ी उत्सुकता से श्री विट्ठल भगवान का इंतजार कर रहे हैं। अगर यह कविता आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।